नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। आपको पता है कि हमने RPSC 1st grade के जो 35 टेस्ट पेपर अब तक अपन सोल्व कर चुके हैं और हर एक टेस्ट पेपर में हमने 75 plus most important question answer cover किए हैं। जो आपकी RPSC 1st grade की जो पेपर फर्स्ट होगा उसके लिए सारे क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये सीरीज़ लगा लेते हो तो आपको पेपर फर्स्ट के लिए अलग से तैयारी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पहले के जो टेस्ट पेपर है उसकी लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो ये वीडियो खत्म होने के बाद में आप उन टेस्ट पेपर को भी देख सकते हैं। देखिए आज का जो टेस्ट पेपर है उसको अपन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बूढ़ोदीत का सूर्य मंदिर है वो राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो कौन से जिले में ये? राजस्थान का जो कोटा जिला है, हाड़ौती क्षेत्र का जो कोटा जिला है उसमें उसकी देखिए कोटा जिले की दिगोद तहसील की यह पंचायतन शैली का प्राचीनतम सूर्य मंदिर है, बूढ़ोदीत का सूर्य मंदिर। तो कोटा जिले में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का शिमला किसे कहते हैं? तो राजस्थान का शिमला माउंट आबू को कहते हैं। माउंट आबू कहाँ पर है? राजस्थान का जो सिरोही जिला है वहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट आपको देखा है रेड यानी जो टोंक में प्राप्त गजमुखी यक्ष प्रतिमा किस काल की है? तो देखिए ये शुंग काल की है, ये प्रतिमा शुंग काल क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है किष्किंधा के शासक बेटी का वर्णन है वो किस ताम्रलेख में है? तो ये कौन से ताम्रलेख के अंतर्गत मिलता है? ब्रोंच गुज्जर ताम्रलेख के अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है शुक्र नीति में दुर्ग के कितने प्रकार बताए गए हैं? तो शुक्र नीति में दुर्ग के नौ प्रकार बताए गए हैं और ये नौ प्रकार कौन कौन से हैं वो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हो। इसमें एरन दुर्ग है, पारिख दुर्ग है, पारिध दुर्ग है, वन दुर्ग है, धन्व दुर्ग है, जल दुर्ग है, गिरी दुर्ग, सैन्य दुर्ग और सहाय दुर्ग। ये नौ दुर्ग हैं। राजस्थान में कौन कौन से कैटेगरी के दुर्ग राजस्थान में स्थित हैं, इसके लिए मैंने आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है। आप हमारे प्ले लिस्ट में जाओगे तो Rajasthan fort with flow chart के माध्यम से जो फोल्डर बना हुआ है, राजस्थान के दुर्गों की सीरीज अपन ने शुरू कर रखी है, उसमें आपको राजस्थान के हर एक दुर्ग के बारे में आप वहां पर अध्ययन कर सकते हो। तो नौ प्रकार के दुर्ग हैं वो शुक्र नीति में बताए गए हैं। नेक्स्ट देखिए रघुवंशी प्रतिहारों के अधिकार क्षेत्र में था। तो रघुवंशी प्रतिहारों के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत जालोर भी था, उज्जैन भी था और कन्नौज भी था। तो उपरोक्त सभी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखी है और नीचे दिए गए विकल्प के आधार पर आपको चयन करके बताना है। तो देखिए एक तरफ आपको सूची फर्स्ट में ब्रह्मस्फुट सिद्धांत इस तरीके से दे रखे हैं और सूची सेकंड में आपको ये इनके नाम दे रखे हैं। तो देखिए जब आप इस क्वेश्चन को सोल्व करोगे तो कौन सा ऑप्शन आएगा इसके अंतर्गत? देखिए ब्रह्मस्फुट जो सिद्धांत है वो ब्रह्मगुप्त से ही संबंधित है, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट आपको पता है। शिशुपाल वध है वो माघ, इसके अलावा उपमिति भाव प्रपंच कथा है वो सिद्धर्षि, इसके अलावा भविष्य जो कहा है वो धनपाल। तो ऑप्शन आपको जो दे रखा है चार तीन दो एक, ये आपको ऑप्शन फर्स्ट में दे रखा है और यही क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है उन्नीस सौ इकतीस से उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी तक भारत के वायसराय थे। वो उन्नीस सौ इकतीस से लेकर उन्नीस सौ छत्तीस तक लॉर्ड जो विलिंगटन है वो भारत के वायसराय थे, इसलिए ऑप्शन जो इसमें थर्ड हो जाएगा वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा निम्न में से कौन सी सिंधु सभ्यता सिंधु अथवा हड़प्पा सभ्यता के समकालीन नहीं थी? कौन सी नहीं थी वो बताना है। तो देखिए मिस्र थी, बेबीलोनिया भी थी, सुमेर भी थी, यूनानी सभ्यता है वो सिंधु अथवा जो हड़प्पा सभ्यता है उसके समकालीन नहीं थी, इसलिए ऑप्शन जो सेकंड होगा वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा उन्नीस सौ बीस के दशक में कृषकों के कष्ट का मुख्य जो कारक है वो कौन सा है? तो देखिए इसमें जो देखा प्रथम विश्व युद्ध के आर्थिक दुष्परिणाम है वही उन्नीस सौ बीस के दशक के कृषकों के कष्ट का मुख्य कारण था, इसलिए ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन की शुरुआत है वो कब हुई थी? तो भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ अठारह ईस्वी के अंतर्गत हुई थी। नेक्स्ट देखा गांधी जी ने कांग्रेस के साथ अपने औपचारिक संबंध है वो कब समाप्त किए थे? तो उन्नीस सौ चौंतीस के अंतर्गत गांधी जी ने कांग्रेस के साथ में अपने औपचारिक संबंध है वो समाप्त कर लिए थे। फिर नेक्स्ट देखा है जो आज़ाद अबुल कलाम ने निम्न में से किस समाचार पत्र का प्रकाशन किया था? तो इनमें से देखिए जो अल हिलाल है, अल नदवा है, वकील, इन सभी समाचार पत्र का जो प्रकाशन है वो अबुल कलाम ने सभी समाचार पत्र का प्रकाशन किया था। उन्होंने उन्नीस सौ नौ में पत्रकारिता का कार्य है वो आरंभ किया था। तो ऑप्शन जो फोर्थ होगा वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा गांधी जी द्वारा प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो इन्होंने इंडियन ओपिनियन नाम से पहला समाचार पत्र वो प्रकाशित किया था। नेक्स्ट देखा है राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का सर्वाधिक महत्वपूर्ण केंद्र कौन सा था? तो कोटा जो है वो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का सर्वाधिक महत्वपूर्ण केंद्र था। देखिए दोस्तों मैंने आपको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की क्रांति से रिलेटेड एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है, जिसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं उन सभी के बारे में आप अध्ययन कर सकते हो। उसकी लिंक मैं आपको यहाँ पर आई बटन पर दे दूंगा, तो यहाँ पर जाकर आप वो वीडियो देख लेना ये वीडियो खत्म होने के बाद में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखा हैदर अली का संबंध है वो किस राज्य से था? तो हैदर अली का जो संबंध है वो मैसूर राज्य से था, इसलिए मैसूर क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट आपको देखा है लसिका तंत्र से संबंधित कथन है। तो लसिका तंत्र है उससे संबंधित कथन इनमें से देखिए कौन सा दे रखा है। लसिका वाहिनियां शिराओं में जाकर खुलती हैं, बिल्कुल सही दे रखा है। इनका संचरण हमेशा ऊतकों से हृदय की ओर ही होता है, ये भी सही दे रखा है। यह हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधकता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, ये भी सही है। देखिए तीनों कथन आपको इसमें सही दे रखे हैं, इसलिए उपरोक्त सभी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको देखा है निम्न में से एवीज वर्ग का जंतु कौन सा है? तो जो उल्लू होता है वो एवीज वर्ग का जंतु होता है। नेक्स्ट देखा है निम्न में से किस खाद्य में विटामिन ए की मात्रा है वो सर्वाधिक है? तो गाजर में विटामिन ए की मात्रा होती है वो सर्वाधिक होती है।
दूध में पाए जाने वाले विटामिन कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। तो दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है, क्योंकि विटामिन सी होता है वो खट्टे फलों में पाया जाता है, जबकि दूध में है वो खट्टा नहीं होता है, इसलिए विटामिन ए, बी और डी पाया जाता है, जबकि विटामिन सी है वो आपका आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट आपको देखा आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या कितनी होती है? तो देखिए आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या कितनी होती है? सात होती है। नेक्स्ट है निम्न में से असंगत युग्म कौन सा है वो आपको बताना है। तो देखिए इसमें प्रकाश विद्युत प्रभाव है उसकी खोज न्यूटन ने नहीं की थी। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव ये युग्म जो आपको दे रखा है वो क्या है? असंगत है। प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज है वो न्यूटन ने नहीं बल्कि आइंस्टीन ने की थी, जो कि जर्मनी से संबंध रखता था। देखिए नीचे आपको लिख रखा है, तो देखिए इसमें ऑप्शन जो थर्ड होगा वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है भारत में परमाणु विकास से संबंधित संस्थान कौन सा है? तो देखिए इसमें परमाणु ऊर्जा विभाग Delhi, uranium corporation of India Jaduguda Bihar, Indian rare earth limited Hyderabad, ये सभी हैं भारत में परमाणु विकास से संबंधित ही संस्थान है, इसलिए ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है ताल छापर और परिहारा रन राजस्थान के किस क्षेत्र में स्थित हैं? तो ये शेखावाटी क्षेत्र के अंतर्गत ये स्थित है। ताल छापर आपका चूरू के अंदर पड़ता है और चूरू है वो शेखावाटी, चूरू, झुंझुनू इन तीनों को मिलाकर शेखावाटी क्षेत्र के नाम से ही जाना जाता है, इसलिए शेखावाटी क्षेत्र क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा है निम्न में से कौन सा शब्द बाकी तीन से समानता नहीं रखता है? तो देखिए आपको जो ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से तीन से समानता कौन सा शब्द है वो नहीं रखता, ये आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? बबूलिया होगा। बबूलिया जिसको राजस्थानी भाषा में ये आता है, मतलब जिस मिट्टी वगैरह उड़ती है उसको बबूलिया के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आबू पर्वत खंड की समुद्र तल से जो औसत ऊंचाई है वो कितनी है? तो 1200 मीटर से अधिक है इसकी औसत ऊंचाई। नेक्स्ट देखा राज्य का पहला शिल्प कलाम ग्राम जो है हवाला गांव वो कहाँ पर स्थित है? तो ये उदयपुर जिले के अंतर्गत ये शिल शिलाग्राम जो हवाला गांव है वो स्थित है। नेक्स्ट देखा राजस्थान की उत्तर पूर्वी सीमा से लगने वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर पूर्वी सीमा देखिए राजस्थान इस तरीके से आपका राजस्थान का जो मैप है ये उत्तर और ये पूर्वी, इस सीमा से कौन सा राज्य लगता है मैप बनाते ही आपको समझ में आ गया होगा कि हरियाणा जो स्टेट है वो उत्तर पूर्वी सीमा से लगता है, इसलिए हरियाणा क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको देखा निम्न में से प्रतापगढ़ जिले में स्थित है। तो प्रतापगढ़ जिले के अंतर्गत जाखम बांध स्थित है, जलसागर भी स्थित है, भंवर सेमला भी स्थित है। तो उपरोक्त सभी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखा राजस्थान में कम वर्षा का कारण इनमें से कौन सा है? देखिए मानसून की आर्द्रता का समाप्त होना ये भी बिल्कुल सही दे रखा है। अरावली पर्वत श्रेणियों का हवाओं की गति के समानांतर होना ये भी सही दे रखा है। तो इसमें जो ए और ब दोनों सत्य हैं, ये खत्म क्या हो जाएगा इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है राजस्थान में मृदा अपरदन का सर्वाधिक उत्तरदायी है। तो मृदा अपरदन के लिए राजस्थान में सर्वाधिक उत्तरदायी कौन सी होती है? वनों का विकास होता है, यानी वनों का जो कटाव है वो सबसे ज़्यादा हो रहा है, इसलिए मृदा का अपरदन है, मिट्टी का जो कटाव है वो सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट दे रखा है राजस्थान में लवणीय मिट्टी का सर्वाधिक प्रसार है वो कौन से क्षेत्र में है? तो देखिए हनुमानगढ़, गंगानगर, बाड़मेर तीनों इस जिले में ही लवणीय मिट्टी का जो प्रसार क्षेत्र है वो सर्वाधिक है, इसलिए उपरोक्त तो सभी क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखा राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थलीय भाग की चट्टानें किस भूगर्भिक काल से संबंधित हैं? देखिए इसमें जो आपको ऑप्शन दे रखे हैं उपरोक्त में से कोई नहीं क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखा राजस्थान से संबंधित ऊपरमाल क्या है? तो ऊपरमाल क्या है, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा के मध्य का जो पठारी भूभाग है इसको ऊपरमाल के पठार के नाम से जानते हैं, इसलिए ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा।
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आर आई ई का प्रधान कौन होता है? तो आर आई ई का प्रधान कौन होता है? प्राचार्य होता है। ऑप्शन फर्स्ट क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है निम्न में से आई ए एस ई कौन सा प्रमुख कार्य करता है? तो देखिए इसके अंदर प्रशिक्षण का कार्य है वो भी आई ए एस ई का ही होता है, अकादमिक निर्देशन, अनुदेशक सामग्री का विकास, उपरोक्त सभी क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल यानी कि आर एस टी बी कहाँ स्थित है? तो देखिए ये झालाना डूंगरी के अंदर स्थित है और झालाना डूंगरी कहाँ पर है? जयपुर में स्थित है, इसलिए ऑप्शन जो थर्ड होगा वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है द बॉय स्काउट आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत 1907 ईस्वी के अंतर्गत हुई थी। ब्राउन सी द्वीप इंग्लैंड में कुल 20 बच्चों को लेकर आंदोलन की शुरुआत है वो बेडन पॉवेल ने की थी। तो 1907 क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है स्काउट एवं गाइड दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो 22 फरवरी को स्काउट गाइड एवं दिवस है वो मनाया जाता है। नेक्स्ट है राजस्थान शिक्षा पहल की शुरुआत राज्य में कब हुई थी? तो 2005 के अंतर्गत राजस्थान शिक्षा पहल की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट है मध्याह्न भोजन योजना यानी एम डी एम का आरंभ राज्य में कब हुआ था? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को इसका आरंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है ब्लॉक स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का अधिकारी कौन होता है? तो इसका अधिकारी बी आर सी एफ होता है। नेक्स्ट है बालिका शिक्षा नवाचारी से निम्न में से कौन संबंधित नहीं है वो आपको बताना है। तो बालिका मंच है वो बालिका शिक्षा नवाचारी से संबंधित नहीं है। ऑप्शन जो फर्स्ट होगा वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट दे रखा है रमसा की नोडल एजेंसी है, तो रमसा की जो नोडल एजेंसी है वो देखिए इनमें से कौन सी होगी? देखिए रमसा की जो नोडल एजेंसी होगी वो होगी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा परिषद। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है ज्ञानवाणी कार्यक्रम का प्रसारण किसके अधीन होता है? तो ज्ञानवाणी जो कार्यक्रम होता है उसका प्रसारण है वो आई जी एन ओ वी के अधीन होता है। नेक्स्ट है देश के पहले इंग्लैंड मल्टी मॉडल टर्मिनल का उद्घाटन कब और कहां पर किया गया था? तो वाराणसी में इसका उद्घाटन किया गया था और 12 नवंबर 2018 ये इसका क्या होगा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है वर्ष 2018 में टेस्ट मैच में दोहरे शतक लगाने की उपलब्धि हासिल करने वाले दुनिया के पहले विकेट कीपर हैं वो कौन बने हैं? तो काइल जार्विस बने हैं। काइल जार्विस क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है अमेरिका में पहली हिंदू सांसद बनने वाली भारतवंशी कौन है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा तुलसी गबार्ड। तुलसी गबार्ड है वो अमेरिका में पहली हिंदू सांसद बनने वाली भारतवंशी हैं। नेक्स्ट है भारत के केंद्रीय मंत्री जिनका 12 नवंबर 2018 को निधन हो गया, उनका आपको नाम बताना है। तो अनंत कुमार क्या है उनका नाम है। देखिए मैंने आपको जो करंट अफेयर्स की सीरीज शुरू कर रखी है उसमें भी मैंने आपको ये वीडियो प्रोवाइड करवाया है। देखिए डेली करंट अफेयर्स की सीरीज मैंने आप शुरू कर रखी है, Unacademy पर भी शुरू कर रखी है और यहाँ पर भी आपको रेगुलर वीडियो है वो प्रोवाइड होते हैं। तो रोज़ सुबह जैसे ही करंट अफेयर्स का वीडियो प्रोवाइड आपको हो तो उसे तुरंत देख लिया करो। ऐसा मत सोचना कि दो तीन दिन का एक साथ में देखेंगे, फिर आपको इतना टाइम नहीं मिल पाएगा और आप नहीं देख पाओगे। देखिए अनंत कुमार क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको देखा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 19 नवंबर 2018 को जनता को समर्पित वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस वे की लंबाई कितनी है? तो देखिए इसकी लंबाई 135 से 136 किलोमीटर के मध्य है। नेक्स्ट है वर्ष 2018 में आयोजित रेनो इंटरनेशनल चैंपियनशिप है वो संबंधित है। तो देखिए ये एयरक्राफ्ट से संबंधित है। नवंबर 2018 में शो का आयोजन है वो चीन के हुबेई प्रांत के बुहस में इसका आयोजन है वो किया गया था। तो एयरक्राफ्ट से ये संबंधित है। नेक्स्ट है नवंबर 2018 में किस भारतीय खिलाड़ी ने दुबई इंटरनेशनल चैलेंज का खिताब जीता है? तो देखिए ये जो खिताब है दुबई इंटरनेशनल चैलेंज का खिताब ये अस्मिता चालिहा ने जीता है, इसलिए ऑप्शन जो सेकंड होगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है केंद्रीय सड़क मंत्रालय के द्वारा 19 नवंबर 2018 को देश के कितने राज्यों में इमरजेंसी लैंडिंग एयर जो स्ट्रिप यानी जो आपातकालीन हवाई पट्टी है बनाने की घोषणा की गई है। तो 19 नवंबर 2018 को आठ राज्यों में ये इमरजेंसी आपातकालीन जो हवाई पट्टी है वो बनाने की घोषणा की गई है। इन आठ राज्यों के अंतर्गत आपका राजस्थान है, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, गुजरात, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल राज्य है वो इसके अंतर्गत सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट दे रखा है उन्नीस नवंबर वर्ष 2018 के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में भारत ने किस देश के साथ में युद्धाभ्यास जो वज्र प्रहार 2018 है वो प्रारंभ किया है? तो भारत ने रूस के साथ में वज्र प्रहार 2018 जो युद्धाभ्यास है वो प्रारंभ किया है, इसलिए रूस क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट नवंबर 2018 में जोशुआ ने किस देश में आयोजित मैराथन रेस में नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो दक्षिणी अफ्रीका में ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। देखिए सारे जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं, दस क्वेश्चन मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं और दस क्वेश्चन आपके बीस नंबर के RPSC 1st ग्रेड में फर्स्ट पेपर में आपको पूछे जाएंगे। तो ये बीस क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं आपका पेपर एग्जाम क्लियर करवाने के लिए। तो करंट अफेयर्स का आप एक भी क्वेश्चन है वो मत छोड़ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग से रिलेटेड दे रखे हैं। किसी सांकेतिक भाषा में गिव को ये इक्यावन सैंतीस लिखा जाता है, बेट को नौ सौ चौबीस लिखा जाता है, तो गेट को क्या लिखा जाएगा? देखिए इनकी जो क्रमांक है वो आप ध्यान रखना, जी पाँच है, आई का एक है, वी का तीन है और ई का सात है, इसी तरीके से ये लिखा गया है। तो जी ए टी ई का कौन सा क्रमांक है? तो जी का आप यहाँ पर देख सकते हैं पाँच होगा, बाद में ए दे रखा है तो ए का यहाँ पर दो दे रखा है तो ये दो हो जाएगा। उसी तरीके से जब आप इसको सोल्व करेंगे तो देखिए इसका राइट आंसर कौन जाएगा, पाँच दो चार सात।
ये जो ऑप्शन आपको दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको देखा पार्क में एक महिला को देखते हुए विनीत ने उमेश से कहा कि वह मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र की पुत्री है। बताइए कि विनीत का उस महिला के साथ में क्या संबंध है? तो वो क्या हो जाएगा, उसका भाई हो जाएगा। बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपको दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपको दे रखा है, एक पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले घन को एक सेंटीमीटर भुजा वाले कितने छोटे घनों में विभाजित किया जाता है? तो देखिए जब आप इसको छोटे घनों की संख्या आपको इस बार मान निकालना है तो एन क्यूब का मान आपको इसमें निकालना है। तो एन क्यूब का मान निकालने के लिए पहले तो आपको एन का मान पता होना चाहिए। आपको बड़ा घन दे रखा है, इसकी सेंटीमीटर पाँच भुजा दे रखी है और छोटे घनों में एक सेंटीमीटर में आपको ये विभाजित करना है। तो इसका मान कितना आएगा, एन का मान पाँच आएगा। तो एन क्यूब का मान यहाँ से कितना आएगा, एक सौ पच्चीस आ जाएगा। यानी कि कुल छोटे घनों की संख्या कितनी होगी इसके अंतर्गत एक सौ पच्चीस होगी। और ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है उस संख्या को ज्ञात कीजिए जो किसी भी संख्या द्वारा गुणा किए जाने पर सदैव वही रहेगी, बशर्ते कि गुणनफल के अंकों को आपस में जोड़ा जाए। देखिए नौ एक ऐसी संख्या है जिसको आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो अट्ठारह आएगा और आठ एक नौ कितना होता है, नौ होता है। नौ को अगर आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्ताईस आएगा, तो सात और दो कितना होता है, नौ होता है। नौ को अगर आप चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो छत्तीस आता है और तीन और छः कितना होता है, नौ होता है। उसी तरीके से अगर आप नौ को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आता है, पैंतालीस आता है, तो चार और पाँच कितना होता है, नौ होता है। यानी नौ को आप किसी भी संख्या से मल्टीप्लाई कर लो, उसके अंकों का जब आप जोड़ करोगे तो लास्ट में कितना आएगा, नौ ही आएगा। ये कन्फर्म है, है ना मजा की बात। तो देखिए इसका आंसर क्या आएगा, नौ क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। आप करके देख लेना चाहे किसी भी संख्या से गुणा, इसका अंकों का जो योग आएगा वो क्या आएगा, हमेशा नौ ही आएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है प्राथमिक तथ्यों को संकलित करने का अप्रत्यक्ष स्रोत कौन सा है? तो देखिए इसमें जो प्रश्नावली दे रखा है, मतपत्र और रेडियो अपील, उपरोक्त तो सभी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है सारणीयन की सीमा या दोष या कमी या फिर इसका जो अवगुण है वो कौन सा है? तो देखिए पूर्ण परिशुद्धता का अभाव, नीरस एवं रुचिहीन, विशिष्ट ज्ञान की आवश्यकता, उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट दे रखा है स्थिति माध्य कितने प्रकार के होते हैं? तो ये स्थिति माध्य है वो दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है परिमेय संख्या का दशमलव रूप हमेशा कैसा होता है? अस्रोत और आवर्ती होता है। परिमेय संख्या का दशमलव रूप हमेशा कैसा होता है? अस्रोत और आवर्ती रूप होता है। नेक्स्ट दे रखा है समीकरण के संपाती हल के रैखिक समीकरणों का हल कैसा होता है? तो इसमें क्या होता है, इसके अनेक हल होते हैं। नेक्स्ट आपको एक समीकरण दे रखी है, द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर ये माइनस का x square equal to zero, इसके मूल आपको ज्ञात करने हैं। तो इसके कोई भी वास्तविक मूल नहीं होंगे। ऑप्शन जो आपको फोर्थ दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दे रखा है दस चौदह वर्ग मीटर, घन की भुजा आपको ज्ञात करनी है। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर में इसका मान रख देना और वहाँ से घन की भुजा है वो निकल जाएगी और इसकी भुजा कितनी आएगी, तेरह मीटर क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट आपको दे रखा है तेल की कुंपी शंकु के छिन्नक को बेलन से जोड़ने के बनी है। कुंपी की ऊंचाई है वो बारह सेंटीमीटर दे रखी है, बेलनाकार भाग की त्रिज्या आपको चार सेंटीमीटर दे रखी है। कुंपी के ऊपरी सिरे की त्रिज्या है वो नौ सेंटीमीटर दे रखी है और शंकु के छिन्न की तिर्यक ऊंचाई आपको इसके अंतर्गत ज्ञात करनी है। तो देखिए आप इसमें जब फॉर्मूले को रखेंगे इसमें मान, तो ये जो क्वेश्चन है वो आराम से आपका सोल्व हो जाएगा। देखिए इसका जो राइट आंसर आएगा वो मैं आपको बता देता हूँ, दस सेंटीमीटर क्या आएगी शंकु की छिन्न की तिर्यक ऊंचाई आएगी। नेक्स्ट देखा है दो मीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोलाकार कटोरे में कितना लीटर पानी आएगा। जब एक हज़ार लीटर को आपको एक घन मीटर मानना है तो जब आप इसको सोल्व करोगे तो सोलह ये छिहत्तर सही उन्नीस बट्टा ग्यारह लीटर क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है नीचे दिए गए शब्द में व्यंजन संधि का उदाहरण कौन सा है। तो ये जो आपको शब्द दे रखे हैं इसमें व्यंजन संधि का उदाहरण आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर कौन सा आएगा, पश्चाताप है वो क्या है, व्यंजन संधि का उदाहरण है। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट निम्नलिखित में से सबसे अच्छी अभिव्यक्ति कौन सी है। तो देखिए इनमें से जो जैसा बोएगा वैसा ही काटेगा, ये क्या है, इनमें से सबसे अच्छी अभिव्यक्ति है। ऑप्शन जो आपको थर्ड दे रखा है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो क्रिया के दो भेद होते हैं। Option first did you have dash taxi, तो इसके अंदर आएगा a, did you have a taxi. बाद में दे रखा है the teacher said Ramesh is a good boy, the teacher, तो देखिए द टीचर, उसके बाद में जब आप इसको सोल्व करोगे द टीचर सेड आ जाएगा, कनेक्ट के रूप में दैट आ जाएगा, बाद में रमेश आ जाएगा, इज है वो वाज में बदल जाएगा, ए का आई आ जाएगा, गुड आ जाएगा, बॉय आ जाएगा। ऑप्शन जो आपको फर्स्ट दे रखा है वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है write the antonym of elevate, तो एविलेट का एंटोनिम क्या होता है, डिप्रेस होता है। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है योजना आयोग अब कितनी कितनी पंचवर्षीय योजनाएं तथा वार्षिक योजनाएं हैं वो पूर्ण कर चुका है। तो ग्यारह पंचवर्षीय योजनाएं और सात वार्षिक योजनाएं हैं वो योजना आयोग पूर्ण कर चुका है। ऑप्शन जो फर्स्ट होगा वो इसका राइट आंसर होगा। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को भारत सरकार के एक प्रस्ताव द्वारा योजना आयोग का गठन किया गया था। तो देखिए दोस्तों 75 क्वेश्चन आंसर के बारे में अपने इस वीडियो में बात की है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिए ताकि सभी को अपनी स्टडी में बेनिफिट मिल सके। और चैनल के नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ में घंटी के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर प्राप्त हो सके।